ओहो आ हा हा खा के बताओ।
तो सोच रहे होगे ना किसकी आवाज़ थी, तो ये मेरी बहन की आवाज़ थी, क्योंकि जैसे मैं मछली बना कर चुकी ना तो वो एकदम से आ गई और पूछने लगी दीदी आपने क्या बनाया है। तो फिर मैंने उसे अपनी ये फ़िश को मतलब चेक करवाया, फिर उसको भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगी। फिर मैंने भी चेक करा, मुझे बहुत ज़्यादा टेस्टी लगी। तो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा ताकि आप पूरी वीडियो को अच्छे से समझ सकें।
स्वागत है आप सभी का SWATI KI DESI RASOI में। तो फिर देर किस बात की है, बनाना स्टार्ट करते हैं।
तो आज की रेसिपी बनाने के लिए मैंने ये दो किलो Lachi fish ली है। अब मैं इसको अच्छी तरीके से मैरिनेट कर लूँगी। तो मैरिनेट करने के लिए मैंने एक चम्मच मिर्च ली है। अब मैंने इसके अंदर एक चम्मच हल्दी ऐड कर दी है। हल्दी से बहुत अच्छे से मैरिनेट हो जाती है। अब नमक मैंने इसके अंदर स्वाद अनुसार ऐड कर दिया है, मतलब मैंने इसके अंदर आधा एक से आधा चम्मच मैंने इसके अंदर नमक ऐड किया है। अच्छी तरीके से इस पर कोटिंग कर देंगे मैरिनेशन की। तो चलिए अब एक घंटे के लिए इसको मैरिनेट होने के लिए रख देते हैं। तो बाकी की तैयारी कर लेते हैं। तो मैंने ये ढाई सौ ग्राम हरी वाली प्याज होती है मैंने वो ली है, पंद्रह से बीस लहसुन की कलियाँ ली हैं, एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया है, दस से बारह हरी मिर्च ली हैं और आठ से दस ही मैंने इसके अंदर जो नॉर्मल वाली प्याज आती है वो मैंने ली है। तो चलिएगा अब हमने एक कढ़ाई के अंदर तेल को अच्छी तरीके से गर्म कर लिया है। अब हमने जो फ़िश को मैरिनेट करने के लिए रखा था अब उसको फ्राई कर लेंगे। तो आप चाहें तो इसको आप शैलो फ्राई भी कर सकते हैं, पर मेरे को फ्राई करने में ज़्यादा अच्छा लगता है तो मैं इसको फ्राई कर रही हूँ। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनके तैयार होगी। अगर आप इस तरीके से बनाएंगे तो आपकी फ़िश भी बनने के बाद बिल्कुल भी टूटेगी नहीं, क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि जब भी हम फ़िश बनाते हैं तो फ़िश का तो अता पता रहता ही नहीं है, ये पूरे मतलब ग्रेवी के अंदर घुल जाती है। तो इस तरीके से बनाइएगा, आपकी फ़िश भी अलग-अलग बिल्कुल इस तरीके से बनेगी कि बहुत ज़्यादा मतलब देखने में भी अच्छी लगेगी और खाने में तो अच्छी लगेगी ही। तो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा ताकि आप एक एक स्टेप को अच्छी तरीके से समझ सकें। तो बिल्कुल हाई फ्लेम पे हमें इस सारी फ़िश को भून लिया है। तो चलिएगा कुछ खड़े मसाले ले लिए हैं, आठ से दस लौंग, आठ से दस काली मिर्च, एक बड़ी इलायची और दो मैंने इसके अंदर तेज़पात ले लिए हैं। अब मैंने ये लहसुन, अदरक और हरी मिर्च को पीस के लिया है, इसको भी डाल दिया है इसके अंदर। तो चलिएगा अब इसको अच्छी तरीके से लो टू मीडियम फ्लेम पे भून लेंगे जब तक ये अच्छी तरीके से इसका पानी नहीं सूख जाता है। तो अच्छी तरीके से भुन गया था। अब हमने जो प्याज पीस के रखी थी अभी ऐड कर दी है। तो चलिएगा अब प्याज को लो टू मीडियम फ्लेम पे अच्छी तरीके से भून लेंगे। तो प्याज का कलर चेंज नहीं करना है। इतने हमें इसके अंदर स्प्रिंग अनियन डाल देनी है, मतलब ये हरी वाली प्याज जो आती है, आल प्याज जिसे कहते हैं, ये मैंने ढाई सौ ग्राम ली है दो किलो मछली के अंदर, तो मैंने इसके अंदर डाल दिया है। अब इसको अच्छी तरीके से भून लेंगे ताकि प्याज और ये दोनों एक साथ अच्छी तरीके से भुन जाएँ, क्योंकि आप बाद में डालते तो फिर ये अच्छी तरीके से नहीं भुन सब भुन पाती। अब ये प्याज के पेस्ट के साथ अच्छी तरीके से भुन जाएगी। तो देखिएगा अच्छी तरीके से भुन गई है ये प्याज, कलर भी बिल्कुल चेंज हो गया है, अच्छी तरीके से इसका पानी भी सूख गया है। तो अब इसके अंदर कुछ मसाले डाल देते हैं। तो चार चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच नमक, आधा चम्मच हल्दी और दो चम्मच मैंने इसके अंदर कश्मीरी लाल मिर्च ली है। तो चलिएगा अब इसको भी डाल के इसको अच्छी तरीके से मिला लेंगे। तो अच्छी तरीके से हमें इसको भूनना है जब तक ये अच्छी तरीके से नहीं भुन जाता है। तो मसाला लगने ना लगे इसलिए मैं इसके अंदर आधा कटोरी पानी ऐड कर दूंगी ताकि मसाला अच्छी तरीके से भुन जाए और तेल भी मसालों से अच्छी तरीके से सेपरेट भी हो जाए और सारे मसाले अच्छी तरीके से कुक हो जाएं।
तो देखिएगा अच्छी तरीके से सारे मसाले भुन गए हैं। तो चलिएगा अब इसको अच्छी तरीके से चला देंगे। तो मसाले को अब हम इस तरीके से चलाते हुए दो से तीन मिनट के लिए इसी तरीके से पका लेंगे। तो चलिएगा अब इसके अंदर पानी ऐड कर देते हैं। तो पानी आप अपने मन मुताबिक इसमें रख सकते हैं। तो मैंने तो इसके अंदर दो कटोरी पानी ऐड किया है अभी। तो मैं अगर मुझे थोड़ा और गाढ़ा लगेगा तो मैं इसके अंदर पानी और ऐड कर दूँगी। तो आधा कटोरी पानी मैंने इसके अंदर और ऐड कर दिया है। चलिएगा अब ग्रेवी को अच्छी तरीके से उबाल आने तक पका लिया है। तो ग्रेवी को मैंने ढक के नहीं पकाया था, उगाड़ के ही मैंने पकाया था। मछली डाल के मैं इसको उगाड़ के ही पकाऊँगी, मतलब मैं इसके ऊपर कोई लिड नहीं ढकूँगी। तो एक एक करके मैं सारी मछलियों को डाल दूँगी आराम से, क्योंकि मछलियाँ काफ़ी सॉफ्ट हो गई हैं। तो इस तरीके से अगर आप डालेंगे तो आपकी मछली बिल्कुल भी नहीं टूटेगी। और मछली को छेड़ना नहीं है कढ़ाई के अंदर डालने के बाद, क्योंकि अगर आप ज़्यादा छेड़ेंगे तो फिर ये टूट जाएँगी, मतलब घुल जाती हैं, क्योंकि मछली काफ़ी मतलब सॉफ्ट होती हैं। तो चलिएगा अब इस तरीके से मैं इसको उघेड़ उघेड़ कर ही पकाऊंगी, मैं इसको कोई लिड ढक के नहीं पकाऊंगी। तो चलिएगा अच्छी तरीके से हमारी मछली कुक हो गई है। एक मुट्ठी धनिया डाल दिया है काट के। तो देखिएगा अब मैं इसको बहुत ही ज़्यादा हल्के हाथ से इसको मिला दूंगी ताकि मछली का पीस भी ना टूटे और हमारा सारा मसाला जो है वो बहुत ही अच्छी तरीके से मिल जाए। तो देखिएगा अच्छी तरीके से मैंने सारी मछलियों को मिला दिया है। मैंने कोई इतनी ज़्यादा मतलब हिलाया नहीं था इसको, क्योंकि अगर मैं ज़्यादा हिलाती तो फिर हमारी मछली जो है काफ़ी टूटने का डर रहता। तो देखिएगा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सी हमारी मछली बन के तैयार हो गई है। आप देखकर ये पता लगा सकते हैं। तो जितनी ज़्यादा ये देखने में सुंदर लग रही है, खाने में भी उससे लाख गुना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। एक बार इस तरीके से मछली बनाकर देखिएगा, ना ही तो टूटेगी ना ही फूटेगी, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सी बिल्कुल साबुत मछली बन के तैयार होगी। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो लाइक शेयर जरूर कर देना, चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल मत भूलना।
दीदी आपने आज क्या बनाया है खाने में? मैंने आज बहुत ही ज़्यादा tasty fish curry बनाई है, तो आप खाकर देख, देखोगे कैसी बनी है, खा के देखो। ठीक है दीदी। ओह ये तो बड़ा सॉफ्ट पीस है, आराम से खाना, इसमें कांटे होते हैं। खा के बताओ फटाफट, खा के बताओ कैसी है।
बहुत टेस्टी है, बहुत जूसी है, बहुत ज़्यादा लजीज लग रहा है बिल्कुल।
तो सुन लिया आप सभी ने, इसको भी बहुत ज़्यादा टेस्ट लगी, तो आप भी इस तरीके से बनाकर ज़रूर खाना, सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। अगर मेरी बहन को पसंद आई है, क्योंकि वो बहुत बड़ी वाली भुक्कड़ है, तो उसे अच्छी लगी तो समझ लो कि अब सबको अच्छी लगने वाली है। आप भी इस तरीके से बनाकर ज़रूर खाइएगा और अगर वीडियो अच्छी लगी हो लाइक शेयर जरूर कर देना, चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिएगा फिर मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए bye bye and take care.